जायत तर लोगों के कब्स हो जाता है डाइजिस्टिफ सिस्टम नहीं सही है पेट में जलन रहती है कब्स होना मतलब वावसीर होने की चांसे काफी हद तक बढ़ जाती है तो आज हम आपको ऐसे प्रोडेक्ट के बारे में बताने वाले हैं जो इन सब में काफी से इंफर्मेशन बताएं इसका इस्तमाल कैसे करना है यह हम आपको बताएंगे लास्ट में इसका मार्केट्प्राइज भी आपको बताएंगे तो लास्ट और झालीओ रहे हैं वीडियो के एंड में जवारीज जालिनूस एक प्रकृतिक युनानी दवा है जिसका उपयोग पाचन संबंदी शिकायतों के लिए किया जाता है इसके हरबल अव्यवों में पाचन संबंदी गड़बडी के लक्षणों को नियंतित करने के लिए अविशक गुड़ होते हैं जवारीज जालिनूस की प्रमुक सामगरी जटा मासी अद्रग डालचीनी इलाइची कुंजन आदी हैं इसके हरबल अव्यवों में भोजन की गड़बडी के लक्षणों को नियंतित करने के लिए अविशक गुड़ होते हैं या गैस्प्रिक एसिट के लक्षणों में सुधार करता है इसके बेनिफिट भी जान लीजे जवारीज जालिनूस को पेट फूलने गैस्प्रिक एसिट का इस्तुराव भोजन के बाद भारीपन कवस सीने में जलन आदी में प्रियोक किया जाता है जवारीज जालिनूस बवसीर के उपचार में काफ प्रियोक कारण है जवारीज जालिनूस गुर्दा और मुत्राशय के कार्यों में सुधार करके और इन अंगों को मजबूत करके मुद्रविकारों के इलाज में मदद कर सकता है इसका उप्योग पिशाप की बड़ी हुई आवरती और पिशाप करते समय दर्द को दूर करन के दवा की कैप को कसकर बंद करते दवा को मूल पैकिक और कंटेनर मी में रखे है चिकित्सा सहीती में जवारी जाली नूस कोई दुषप्रभव नहीं बताया गया है हाला कि जवारी जाली नूस का इस्तुमाल करने से पहले आपको हमेशा अपने डॉक्टर से सला लेनी चाहिए अब इसकी डोजेज भी जान लीजिए जवारी जाली नूस की नियमित खुराग दिन में एक बार 5 ग्राम लक्षाण गरम बीर होने पर दिन में एक बार खुराग को 10 ग्राम तक बलाए दा सकता है प्लेट की जलन जोकिन को कम करके खुराग को बोजन के बाद एक गिलास पान वन केजी पैक 1295 और 125 ग्राम पैक 215 रूपीज ओफ़ली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें सस्क्राइब करें और जादे से जादे शेयर करें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में